Analysis of your mistake, कैसे आप अपनी मिस्टेक को यहां से एनालिसिस करोगे, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है, question is out of syllabus. ऐसा भी हो सकता है जब आप कोई टेस्ट पेपर दोगे तो जो क्वेश्चन है वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो उस क्वेश्चन के लिए आपको क्या करना है, सिंपली उस क्वेश्चन को छोड़ देना है। यदि कोई क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है तो उसके बारे में आपको टेंशन लेने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरी हम बात करते हैं दोस्तों सिली मिस्टेक की। कितनी बार ऐसा होता है क्वेश्चन में आपने क्या कर दी, सिली मिस्टेक कर दी, लेकिन सिली मिस्टेक करने के बाद आप भूल जाते हो कि भाई सिली मिस्टेक तो हो गई, ठीक है, उसको इग्नोर कर देते हो। लेकिन दोस्तों आपको इग्नोर नहीं करना है, because silly mistake कहां होती है? सिली मिस्टेक किसी डिफिकल्ट क्वेश्चन में होती है क्या किसी लेंथी क्वेश्चन में होती है? जो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा वहां सिली मिस्टेक होती है? सिली मिस्टेक होती है बहुत ही बेसिक क्वेश्चन में, और सिली मिस्टेक यदि आपने की तो दोस्तों आपका वन मार्क्स वहां से चला गया। तो आपको यदि सिली मिस्टेक आप कहीं भी कर रहे हो तो उसको लिख लो, ठीक है, और पढ़ो, यानी कहां पे आपने सिली मिस्टेक की है, और दूसरी बार वो सिली मिस्टेक आपको नहीं होनी चाहिए। तीसरी बात हम बात करते हैं दोस्तों कंसेप्चुअल एरर की। कंसेप्चुअल एरर ऐसा हो सकता है कि आपने कोई क्वेश्चन सॉल्व किया और उसका आंसर आपने गलत लगाया। क्यों? क्योंकि आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं था। तो आपको क्या करना है, पहले कंसेप्ट दोस्तों क्लियर करना है, आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद फिर से आपको टेस्ट देना है। अब ऐसा भी हो सकता है दोस्तों फॉर्मूला एरर, सब कुछ ठीक है, कंसेप्ट भी आपको आता था लेकिन फॉर्मूला आप भूल गए। तो आपको दोस्तों क्या करना है, फॉर्मूला कैसे याद रहेंगे, बार बार आपको क्वेश्चंस की क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। फॉर्मूले को रटना नहीं है। जो आप एक टाइप के क्वेश्चन दस बार आप सॉल्व करोगे, दस क्वेश्चन में सेम फॉर्मूला लगेगा, तो वो फॉर्मूला आपको खुद ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं did not study the concept but it's relevant to GATE. ऐसा हो सकता है कि आपने कोई कंसेप्ट पढ़ा ही नहीं है बट वो gate से रिलेटेड है और आप वहां पे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाए। तो इसके लिए क्या करना है, यदि कोई क्वेश्चन ऐसा है जो इंपॉर्टेंट है, कोई कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है लेकिन आपने नहीं पढ़ा है, तो उसको आप एक बार पढ़ लो। फिर उससे अगली हम बात करते हैं, ऐसा भी हो सकता है कि आपने क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन बहुत ज्यादा लेंदी है और आपको उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझ में नहीं आया, आपको यही समझ में नहीं आया कि उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो आपको क्या करना है, एक बार उसका सॉल्यूशन देखना है और सॉल्यूशन देखने के बाद वहां से यदि सॉल्यूशन आपको समझ में आता है कि इसका ये सॉल्यूशन है, वो भी आपको अपनी नोटबुक में क्या कर लेना है, नोट कर लेना है।